साथियों आप सभी का स्वागत है ब्रेल लर्निंग पार्ट टू आज का हमारा विशय है और जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूं in the game learning part one में 6 बिंदो के बारे में जो मैंने concept यह था आपको अवश्य हिस पसंद आया वह और समझ में भी आया होगा तो आज जो मैं आपको बता रहा हूं 6 बिंदो के बारे में वो Braille slate के माध्यम से बता रहा हूं कि आप किस प्रकार से Braille के 6 बिंदो को आप सही तरीके से braille slate में 6 dots लिखेंगे, तो शुरू करते हैं video, यह आपके सामने slate है और मैंने stylus भी ली हुई है, यह देखिए मैं 6 dots का प्रयोग कर रहा हूं, मेरे right hand में stylus है, और stylus यानि braille pencil जिसको बलते हैं, braille column, तो शुरू करते हैं, सबसे पहली बात कि हमने stylus को कैसे पकला है, stylus को पकड़ने का तरीका होता है, सबसे पहले आप अपनी इंडेक्स finger है, उसको उपर रख लेंगे, और middle finger और उसके बगल वाली यानि ring finger उन दोनों के एक साथ रखेंगे, और एक side में आप थम रखेंगे, यह भी एक तरीका है, या फिर आप stylus को grip में पकड़ सकते हैं, किसी प्रकार का प्रतिबंध नहीं है, आपके उबर के आप stylus को कैसे पकड़े, जिसा आपको आसान लगता हो, आप इन दोनों तरीकों में से कोई साभी तरीका अपना सकते हैं, और अब मैं आपको फिसे लिखके दिखाता हूँ, और यह राइट से बन तु थ्री और लेट साइड में 456, यानि तौप टू बॉटम उपर से निचे के और लेट साइड में 456, यह प्रकरेट्र चल रही है हमारे लिखने की, तो एक सवाल और उटता है हमारे मन में वो सवाल यह है कि जिस सेल में हम ये डॉट्स लगा रहे हैं प्रेल के उसमें हमारी स्टैलेस रहेगी ये तो निश्यत है, कन्फ़ा में क्योंकि तभी लिखा जाएगा लेकिन उस स्टैलेस को सपोर्ट देने के लिए सहरा देने के लिए ताकि shtalis हमारी उस cell से इधर उधर ना जाए उसके लिए हमें क्या करना होगा उसके लिए हमें बाएं हाथ की तरजन यह उली यानि इंडेक्स फिंगर का प्रयोग करना होगा जिस cell में हम shtalis चलाएंगे उसी cell में हमारी वो finger रहेगी कुछ लोग ऐसा करते हैं कि वो finger अगले cell में रखते हैं लेकिन वो तरीका सही नहीं है उससे stelis हटने का chance रहता है उस cell से तो जिस cell में हमारी stelis रहेगी उसी cell में हम अपनी index finger रखेंगे left hand की right hand से stelis पकड़ रहे हैं pencil पकड़ रहे हैं braille वाली और left hand की index finger से हम उसको cover कर रहे हैं कि हमारी stelis कहां चल लगी है तो आप फिर से देखिए आप देखिए मैं grip में ज़्यादर पकड़ता हूँ stelis को तो grip के माधिम सही में ज़्यादर लिखना पसंद करता हूँ यह मैं समय six dots लगाने का तरीक आपको बता रहा हूँ bracelet के माधिम से अब जो finger हमारी उस cell में कैसे रखी जाएगी यह बताता हूँ मैं आपको यदि आप dot one प्रेस करेंगे जैसे कि आपको मैं नीचे फिर से बतायता हूँ एक बार जैसे हम dot one प्रेस करेंगे तो हमारी उगली होगी dot two three five six पे यदि हम dot one और four प्रेस करेंगे तो ठीक है यदि हम dot two प्रेस करेंगे तो उगली हमारी थोड़ी सी और नीची जली जाएगी यानिकि five और two प्रेस करेंगे dot two या five प्रेस करेंगे तब मारी थोड़ी सी और नीची जली जाएगी यदि हम dot three और six प्रेस करेंगे तो हमारी उगली जो row है हमारी उसके border में चले जाएगी यानि कि अगली line के और पहली line के बीच में चले जाएगी फिर उसके बाद index finger को हम आगे बढ़ाएंगे फिर उसके बाद हम stelis को उठा कर जिस cell में हमारी finger गई है उसी cell में stelis लगाएंगी यानि 1 प्रेस करेंगे फिर 2, 3, 4, 5, 6 तो ये बात विशेश तोर पर याद रखने वाली है कि जिस cell में हम लिखते हैं उसी cell में हमारी finger होनी चाहिए और अगले cell में जाने के लिए पहले हमारी finger जाएगी यानि left hand की index finger जाएगी फिर उसके बाद हमारी stelis जाएगी तो ऐसा होना चाहिए तब आप असानी से braille के dots को लिख सकते हैं चाहिए वह six dots हो या आप उसमें alphabet लिखें या फिर कोई शब्द लिखें या वाक्की लिखें या कुछ भी लिखें मतला पुरा paragraph लिखें पर आपको इसी तरह किसे लिखना होगा तो अवश्य ही आप पोई जानकारी पसंद आई हुई तो आप सब इस उम्मीद करता हूं कि अगली जानकारी प्राप्त करने के लिए आप चैनलन से जुड़े रहेंगे धन्यवाद जय हिंद